हेलो दोस्तों, अगर आपके पास भी रेडमी या पोको का मोबाइल है और आपके फ़ोन में भी software update नहीं हो पा रहा है, जैसा कि देखिए मेरे पास ये पोको का फ़ोन है और मेरे मोबाइल में software update नहीं हो पा रहा है, तो चलिए आप लोगों को पहले प्रॉब्लम दिखा देते हैं। तो सेटिंग में जाकर अभी यहाँ पे software update करके देखते हैं क्या प्रॉब्लम आ रहा है मेरे फ़ोन में। तो देख सकते हैं मेरे फ़ोन में यहाँ पे अपडेट, अपडेट वाले सेक्शन में गए और देख सकते हैं डाउनलोड जैसे ही करते हैं यहाँ पे देख सकते हैं 0% दिखाता है और बहुत देर होने के बाद देखिए 1% हुआ था, तो अभी देख सकते हैं 1% यहाँ पे दिखा रहा है और इससे ज़्यादा ये बढ़ता ही नहीं है, चाहे 2 घंटे छोड़े या 4 घंटे छोड़े, पूरी रात भी छोड़ देते हैं तो ये एक ही परसेंट दिखाता है और ये बढ़ता नहीं है। किसी किसी का 0% दिखा रहा होगा, किसी का 10%, किसी का 20%। तो ये पोको या रेडमी फ़ोन में इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है। तो चलिए इसको ठीक कैसे करना है वो दिखाते हैं। तो सबसे पहले ये चेक कर लेना है कि आपके फ़ोन में नेटवर्क काम कर रहा है या फिर नहीं। तो देखिए हम यहाँ पे यूट्यूब ओपन करके और चेक कर ले रहे हैं कि मेरा मोबाइल डाटा यहाँ पे चल रहा है या फिर नहीं, क्योंकि बहुत सारे के फ़ोन में मोबाइल डाटा ही काम नहीं करेगा तो अपडेट कैसे होगा। तो देखिए मेरा यूट्यूब बहुत अच्छे से चल रहा है, मतलब मेरे फ़ोन में मोबाइल डाटा का प्रॉब्लम नहीं है। तो चलिए अब अगला स्टेप में यहाँ पे हम लोग सेटिंग में जाएंगे और सेटिंग में देख सकते हैं क्या करना है। तो हम लोगों को यहाँ पे जाना है ऐप वाले सेक्शन में। तो ये रेडमी का फ़ोन है, ये पोको का फ़ोन है। तो देखिए यहाँ पे ऐप्स में जाएंगे। अब यहाँ पे मैनेज ऐप में जाना है और देखिए कि यहाँ पे 3 डॉट यहाँ पे ऊपर में है, इस पे जाना है और यहाँ पे शो ऑल ऐप्स है, एक ऑप्शन है शो ऑल ऐप्स, इसमें जाना है और बहुत सारा यहाँ पे एप्लीकेशन खुल जाएगा। इसके बाद यहाँ पे सर्च में जाना है और यहाँ पे अपडेट लिखना है, अपडेट लिखकर सर्च कर देना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे 4 ऐप यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहले देख सकते हैं अपडेटर है, इसको ओपन करना है और यहाँ पे क्लियर डाटा पे जाना है, क्लियर कैश करना है, ओके कर देना है और फिर से क्लियर ऑल डाटा पे जाना है और फिर से ओके कर देना है। इसी प्रोसेस को सभी ऐप में यहाँ पे चारों ऐप में करना है। तो अभी एक में किए हैं, ये दूसरा में भी वही वाला सब कुछ कर देना है, क्लियर कैश, फिर से क्लियर ऑल डाटा, ओके। और ये दो में कर दिए हैं, ये तीसरे वाले में भी कर देना है, clear cache okay, clear all data okay. अब ये लास्ट बचा है, इस पे भी करना है, तो इस पे भी हो चुका है। अब हम लोगों को बैक चलना है और फिर से सेटिंग में ही जाना है। अभी हम लोग बैक हो गए ना, तो फिर से वही वाला सेटिंग को ओपन कर लेना है जहां अभी थे हम लोग। तो ऐप्स में गए, फिर मैनेज ऐप में जाना है और इस बार अभी यहाँ पे सर्च कर लेना है डाउनलोड।
उस समय अपडेट सर्च किए थे। अभी यहाँ पे डाउनलोड लिखकर सर्च कर लेना है। और देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन अभी यहाँ पे ओपन हो चुका है, तो दोनों को इसमें भी क्लियर कैश कर देना है ओके, और क्लियर ऑल डेटा इसमें भी कर देना है दोनों को। तो अभी ऊपर वाला को कर दिए, अभी नीचे वाला को भी क्लियर कैश और क्लियर ऑल डेटा ओके कर दिए। तो ये दोनों को सेम चीज़ कर लेना है। तो अब यहाँ पे सेटिंग में चलना है और यहाँ पे सर्च वाले बॉक्स में फिर से यहाँ पे लिमिट यहाँ पे सर्च कर लेना है। यहाँ पे लिखना है लिमिट। तो देख सकते हैं लिमिट लिख दिए, तो यहाँ पे वन टाइम डाटा लिमिट आ चुका है, इस पे जाना है। और देखिए यहाँ पे वन टाइम डाटा लिमिट में ये ऑन है, पचास एम बी में सेट किया हुआ है, तो इसको बंद कर देना है। इसको ऑफ करने के बाद हम लोग बैक जाएंगे और बैक जाने के बाद अभी यहाँ पे फिर से वो सेटिंग में ही जाना है और अब अपडेट को करके देखना है यहाँ पे अपडेट होता है या फिर नहीं। और देखिए यहाँ पे भी कुछ सेटिंग को आपको ठीक कर लेना है। देखिए यहाँ पे थ्री डॉट है, इस पे जाएंगे और यहाँ पे भी सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद देखिए यहाँ पे यहाँ पे भी कुछ ऑप्शन है। यहाँ पे ऑटोमेटिकली डाटा यहाँ पे लिखा हुआ है, इसको ऑफ कर देना है। और यहाँ पे ये वाला भी ऑप्शन को ऑफ कर देना है और ये वाले को भी ऑफ कर देना है। आपको ये तीनों ऑप्शन को बंद कर देना है। अगर कोई भी ऑप्शन यहाँ पे ऑन है तो उसको आप बंद कर दीजिए और बैक जाइए और अब यहाँ पे चेक कीजिए यहाँ पे डाउनलोड होता है या फिर नहीं। तो यहाँ पे देखिए डाउनलोड का ऑप्शन है, तो क्लिक करते हैं और ये टर्न ऑन लिख रहा है, update using mobile data, turn on कर, टर्न ऑन पे कर देना है। और देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन है डाउनलोड यूजिंग मोबाइल डाटा, इसको देखिए यहाँ पे टाइम सेट किया हुआ है, तो इसको यहाँ पे बंद कर देना है, क्योंकि अगर ये ऑन रहेगा तो देखिए यह नौ बजे नौ पी एम और ग्यारह पी एम में दिखा रहा है, तो सिर्फ इसी टाइम में ये अपडेट होगा, तो इसको बंद कर देते हैं। और अब बैक चलते हैं और देखिए यहाँ पे अब यहाँ पे थोड़ा सा वेट करेंगे और देखते हैं यहाँ पे बढ़ता है या फिर नहीं। तो देख लेते हैं थोड़ा सा यहाँ पे रुक कर। और ये देखिए, तो देखिए अब यहाँ पे एक परसेंट से दो परसेंट हो चुका है
और ये अब ये मेरा परसेंटेज बढ़ता ही जाएगा, क्योंकि मेरा देख सकते हैं यहाँ पे 2.5 जीबी का अपडेट है, तो इसमें थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगने वाला है। और देखिए अभी आपके सामने दो से यहाँ पे तीन भी हो चुका है, तो ये अढ़ाई जी बी का अपडेट है, इसीलिए इसमें थोड़ा ज़्यादा टाइम लगने वाला है। तो मेरा प्रॉब्लम तो सोल्व हो गया, अगर आपका प्रॉब्लम भी सोल्व हो गया तो ये वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपका अभी भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आप फिर अपने फ़ोन को किसी वाईफाई से कनेक्ट करके और फिर अपडेट करके देखिए होता है या फिर नहीं, क्योंकि कई सारे मोबाइल में वाईफाई से एकदम आसानी से अपडेट हो जाता है और उसके बाद भी नहीं हो रहा है तो एक बार अपने मोबाइल को मोबाइल का सिम यहाँ पे सिम वन में डाल कर देखें और मोबाइल को स्विच ऑफ करके ऑन करके देखें। इस तरह से करने से भी प्रॉब्लम सॉल्व होता है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें।